हलो एबरीवन वेलकम बैक टू मैं चनल स्वितारसो cigarette दो आज लेकर आयाई हूं कथल की रैसिपी कथल की सब्जी तो आपने बहुत सारी खाई होंगी तो आज लेके आई लाल मिर्च पाउडर तो अब एट कर रही हूं हल्दी पाउडर इस इसाथ आइड करूँगी थोड़ा सा ब्लेक पेपर पाउडर और इसे अच्छे से फेट लूँगी एक बी लम्स ना रहे इसे अच्छे से mix कर लेना है तो यहां पर देखिए थोरी देर में अच्छी सी यह mix हो चुके हैं तो अब इसमें जो काजू एट करूँगी उसे मैं फूलने कले रख दूँगी तो यहां मैंने एक प्लेट में काजू लिया है काजू मैं एट कर रही हूं गर् मैंने हाप केजी कठल लिया तो उसा का अनुसर मैंने एंट हम लिया है प्यास की मात्रा थोच जादा लेंगाश को बहुत ही कराड़ा से cream कर्सकरण के श्यूआ कर लें हैंउब यहां पर देख सकते प्याज एकदम फ्राइट में निकालना लोगी और को यहां इसे थोरी द मैंने सारी प्याज को रख दिया है और इसे कवर करके you can do के यहां पे अच्छ मैंँ दर्दरा सा गृंड किया है ठरी आ सेम है च거ण दिया है फिर उसी मिकसर में काजू का भी पेश्ट एड़ी कर लेड खोली तो मैंने प्याज निकाल लिया था और उसी में काजू पानी एट कर दिया है यहां पर देख सकते हैं काजो का पेश डेडी हो गया है यहां पर मैंने कठल को कट कर लिया है कठल को मैंने छोटे पीसे में कठ किया है कठल के चिलगे को उतार के कठल को अच्छे से वास कर लिया है यहां पर चुले पर मैंने प्रेसर कुकर चरा दिया यहीं खरी मसाली को आइड करूंगी शीडा लॉंग, तलग इनम पखनी दूँगी, आप सरसो तैल के जगा रिफाइन व integr कर सकते हैं अब इसमें मैंने कठल आइड कर दिया है यहां amiga मैंने कठल को आइड कर दिया है और इसे mix कर लूँगी और इसे 2-3 मिनिट तक थोड़ी देर fry करूँगी ताकि कठल में थोड़ा सा color change हो जाए तहाँ पर मैं कठल को mix कर रही हूँ और इसे मैं थोड़ी थोड़ी देर में mix करते रहूँगी कठल कोर्मा की रेसिपी बहुत ही tasty बनती है इसलिए एक बार जरूब ट्राइ करें कठल कोर्मा की रेसिपी यकिन मानी आपको बहुत ही पसंद आएगा यहाँ पर देख सकते हैं मैं बीट बीच में कठल को चला रही हूँ कठल का color थोड़ी दिर में change हो गया है तो अब इसमें add कर दूँगी अधरक लहसन का paste यहाँ मैंने paste add कर दिया है और इसे mix कर लूँगी और paste add करने के बाद इसे 2-3 मिनिट तक लिए और भूनूँगी यहाँ पर देखिए कठल का color change हो चुका है तो कठल को भूनते मैंने यहाँ पर कठल को dry कर लिया है तो आप ही same रखे जब कठल dry हो जाया तब इसमेंWasal in एड करूँगी अर इन दोनोंको add करने के बाद इसे mix कर लना लिया ओर इसे rail चलाते क्योंकि इसमें दही फट ना जा इसलिए आप चलाते रहें कठल कोर्म है जब भी बना रहे हो जब भी दही आप यूज करें तो दही अध्नम फ्रेश यूज करें कि यहां पर देखिए इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है मिक्स करने के बाद इसमें टेस्ट के कॉर्डिंग नमक एड़ कर दूँगी क्योंकि नमक मैंने पहले एड़ नहीं किया था नमक एड़ करने के बाद इसे मिक्स कर लूँगी और इसे थोड़ी देर भूनूँगी अच्छे से इसमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखे ताकि यह अच्छे से भून जाए अगर आपको स्वेता रसोई घर की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यहाँ पर देखिए, मैंने थोड़ी दिर भूल लिया है, तब इसमें गी एट कर दूँगी, तो यहाँ मैंने एक चमच गी एट किया है इसे के साथ मैंने काजू पेस्ट भी एट कर दिया है, और इसे मिक्स कर लूँगी घी एंड काजू पेश्ट जरूर एड़ करें इसे बहुत ही रिच क्रीमी सार तेस्ट आता है कठल कोड़मा में इस तरह के से आप भी बनाए कठल कोड़मा आपके घर में हर किसी को ये पसंद आएगी आप एक बार खालेंगे तो ये बार-बार आप खाना पसंद करेंगे तो यह आप देखिए थोड़ी दिर में कठल का कलर भी चेंज हो गया और ये अच्छे से ड्राय हो चुका है तो इसमें पानी एट कर दूँगी मैंने मसाले को अट किया तो वही पानी मैंने मिक्स करके एट कर दिया है कठल के अनुसार इसमें पानी ले एंद इसे अच्छे सी मिक्स कर लूँगी तो आप गिरेवी के अनुसार भी इसमें पानी एड़ कर सकते हैं मैंने कमी पानी इसमें एड़ किया है इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो आप इसमें एड़ कर दूँगी गर मसाला पाउडर आप चाहे तो सब्जी मसाला पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं हुआ है इसे साथ मैंने आड़ कर दिया यहां पर कसूरी मेथी ज़रूरे ज़रूर करें बहुत ही टेस्टी बनती है इसे मैंने मिक्स कर लिया है इसे कवर कर दूंगी और इसे चार से पां सीटी बजने तक अच्छे से पकाऊंगे हाई टूह मीडियम प्लेम पे यहां पे 5 सीटी बज़ें तक मैंने अच्छे से पका लिया है तो रेडी है कठल कुर्मा देखिए इसका कलर बहुत ही बढ़ी आया है यह ग्रेवी भी बहुत ही अच्छी आई है तो रेश्पी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब करें त सफ ततकली बऑई द्या करें चा कहेंट कर दोड़ी है कर्दाइब करेंस आई है यह उस्यजेए है प्रकेंट कि अच्छाइब करेंसे हैं षठर करुंए है वाँ है इmmel दो रot पहना प्र्धार मामैं एच्छाँ है एा पो टीक प्रछेए है टो ड़के wolves आई देस्या